Hello everyone, welcome to Pepcoding. आज की वीडियो में हम जो सवाल करने जा रहे हैं उसका नाम है construct target array with multiple sums. ठीक है, तो देखते हैं इस क्वेश्चन में क्या है। मान लो हमारे पास एरे है नाइन थ्री फाइव। ठीक है, तो मैं मुझे क्या करना है, इसमें तीन एलिमेंट्स है ना, वन टू थ्री, तो मैं तीन एलिमेंट्स की एक वन की एरे बना लेता हूँ। ठीक है, और ना इस पे कुछ परफॉर्म करूँगा मैं, इस पे कुछ ऑपरेशंस परफॉर्म करूँगा जिसके बाद मेरे को ये वाली एरे मिल जानी चाहिए। अगर मेरे को ये वाली एरे मिल जाती है ना तो ये एक वैलिड एरे है, इसके लिए मैं ट्रू रिटर्न कर दूंगा। ठीक है, अगर नहीं मिलती तो फॉल्स रिटर्न कर देंगे। तो देखते हैं क्या करना है। जैसे मान लो ये हमारे पास वन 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 की एरे है और मैं ना इसका तीनों का सम निकालता हूँ। ठीक है, अगर तीनों का सम निकाला क्या मिला मुझे, थ्री, है ना, one plus one plus one three. तो मैं क्या करूँगा, किसी भी एक एलिमेंट को इस थ्री से रिप्लेस कर दूंगा तो मुझे क्या मिलेगा, वन थ्री और वन। ठीक है, मेरे को ये वन थ्री वन मिलेगा। अब मैं क्या करता हूँ, फिर से सम निकालता हूँ, one plus three four, four plus one five. ठीक है, तो अब जो फाइव आया है उसको किसी भी एक से रिप्लेस कर दो तो मुझे क्या मिलेगा, वन थ्री और फाइव। पहले मैंने इस पोजीशन से रिप्लेस किया थ्री को, अगली बार मैंने फाइव को इस पोजीशन से रिप्लेस किया। ठीक है, पहले इससे फिर इससे। अब क्या कर रहे हैं, वापस से सम निकालते हैं। अब क्या आएगा, five plus three eight plus one nine. ठीक है, तो नाइन को हमने इस पोजीशन से अगर रिप्लेस कर दिया, इस वाली पोजीशन से, तो मेरे को मेरी एरे मिल जाएगी नाइन थ्री एंड फाइव। ठीक है, मेरे को मेरा आंसर मिल जाएगा। तो ये जब आंसर मिल गया है हमें, हमने इसको इस वन से ही बनाया है, है ना, इन वन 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 की एरे से, तो ये मेरा एक वैलिड आंसर है, इसके लिए मैं ट्रू रिटर्न कर दूंगा। ठीक है, तो हमें ऐसे ही करना है, हमें चेक करना है कि क्या हम वन से अगर ये सम वाला ऑपरेशन परफॉर्म करके ये बना सकते हैं, तो क्या ये अगर ये ऐसा बना सकते हैं तो हमें ट्रू रिटर्न करना है। ठीक है, तो मैं आशा करता हूँ आपको ये सवाल समझ में आ गया होगा। एक और टेस्ट केस लेते हैं। अब लेते हैं वन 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 और वन। ठीक है, अब इसमें क्या करेंगे, फिर से वही same operations, one two three four five, five sum आया, डाला और क्या मिला, वन वन फाइव वन वन, ऐसे। ठीक है, रिप्लेस कर दिया। फिर से निकाला, कितना आया, five six seven eight nine, nine आया और रिप्लेस कर दिया, वन नाइन फाइव वन वन। ठीक है, फिर से निकाला, अब कितना आया, nine plus five fourteen fifteen sixteen seventeen. ठीक है, सेवनटीन आया तो वन नाइन फाइव वन सेवनटीन, ऐसे करके मेरे पास एरे आ गई। मान लो यही मेरी एरे थी, ठीक है, यही मेरी आंसर एरे थी, ये वाली वन नाइन फाइव वन सेवनटीन। पर मेरे को ना यही एरे गिवन है। ठीक है, मेरे को वन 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 वाली एरे तो गिवन है नहीं, है ना, सिर्फ यही एरे गिवन है।
तो मुझे क्या करना है, अब मैं कुछ तो ऐसा कर सकता हूँ, मैं या तो ये कर सकता हूँ कि यार वन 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 की एरे ले लेते हैं और उनमें ना हर बार ऑपरेशंस परफॉर्म करते हैं सबका सम निकाल निकाल के, ठीक है। तो अगर मैं बार बार एरे बनाऊंगा ना तो वो तो ऑप्टिमाइज वे नहीं है, है ना, ये तो अच्छी अप्रोच नहीं होगी। तो मैं ऐसा कुछ करूं कि मैं ना इसी एरे को कुछ रिवर्स करूं, कि मतलब यहाँ से वापस जाते हुए मैं कुछ काम करूं ओ ऑफ वन टाइम में, ठीक है, लगभग कांस्टेंट टाइम में, कि यार मैं जब मैं वापस जाते हुए कोई काम कर रहा हूँ ना तो मेरे को ये वाली एरे मिल रही है, वापस जाते हुए मतलब ये ऐसे ये वाली एरे मिल गई, फिर वापस से मैंने कोई काम किया फिर ये वाली एरे मिल गई, वापस से कोई काम किया फिर ये वाली मिल गई। तो जब एंड में सारे वंस हो गए तो मुझे पता चल गया कि हाँ आ, इसमें इसमें मुझे ये यही मेरी एक वैलिड आंसर है, क्योंकि एंड में मेरे को सारे वंस मिल चुके हैं, ठीक है। अगर नहीं मिलते मुझे वंस तो मैं सीधा फॉल्स रिटर्न कर सकता हूँ, ठीक है। तो हम इसमें क्या करेंगे, इसमें ना एक चीज़ एक चीज़ देखते हैं। जैसे हमने क्या किया, हम ना हर बार एक सम निकाल रहे हैं, ठीक है, हम हर बार जब भी आगे बढ़ रहे हैं तो हम एक सम निकाल रहे हैं। तो क्या ये सम अगली बार मेरे उसमें मैक्स एलिमेंट होगा? मतलब ये देखो कि अगर आपने ये वाला, आपको ये वाली एरे मिली है इस वाली एरे से, है ना, अगर आपके पास वन और वन है, वन और वन से आपने सम निकाला टू मिला आपको, ठीक है, आपने किसी एक से रिप्लेस कर दिया, आपको मिला वन और टू। तो ये जो टू मिला है, अब ये इस वाली छोटी एरे में मैक्सिमम एलिमेंट होना चाहिए ना, क्योंकि क्योंकि ये वाली जो, ये जो सम आया है ये पिछली जो एरे थी उनका सबका सम मिला के था, ठीक है। तो अगर पीछे कोई मैक्स एलिमेंट फोर भी पड़ा होता ना तो ये मिला के फाइव बनता, है ना। तो उससे क्या पता चलता कि यार जो अब जो मेरे को एरे मिली है उसमें जो उसमें जो मैक्सिमम एलिमेंट है, ठीक है, वो उसका कुछ सम से रिलेशन है, ठीक है। तो क्या मतलब है, क्या कह रहे हैं हम हम ये कह रहे हैं कि जो भी हमारा सम बन के आ रहा है ना, है ना, वो ही हमारा अगली एरे में मैक्सिमम एलिमेंट होगा, ठीक है। जैसे यहाँ पे यहाँ पे इस वाली एरे में जो मेरा सम बनकर आया है ये सेवनटीन, ये मेरा मैक्सिमम एलिमेंट है, है ना। तो मैं ये इस मैक्सिमम एलिमेंट को बोल सकता हूँ कि ये मेरी लास्ट वाली एरे का सम है, है ना। तो अगर मेरे को ये सेवनटीन किसी तरह से मिल जाए, मेरे को ये सेवनटीन किसी तरह से मिल जाए, या मान लेते हैं इसको सेवनटीन को ना यहाँ रख देते हैं, ठीक है, यहाँ पे वन कर दो। तो अगर मेरे को ये सेवनटीन किसी तरह से मिल जाए, है ना, तो मैं ये बोल सकता हूँ कि यार यही मेरा लास्ट वाले का सम था। तो मैं कुछ इस, इस तरह से कुछ ऐसा कर सकता हूँ कि मैं इस वाले सम से, मतलब इस वाले मैक्सिमम से वापस इस वाले स्टेट में चला जाऊँ। क्या मैं इस एरे से अगर मैं ये मैक्सिमम निकाल दूँ और मेरे को पता चल जाए कि ये, ये लास्ट वाले का सम है, तो मैं इस वाली स्टेट में जा सकता हूँ। देखते हैं क्या करेंगे। हमें क्या करना है, हमने ये बोला है कि हम उल्टी साइड में ट्रैवल करेंगे, ठीक है। तो अगर हम उल्टी साइड में ट्रैवल कर ही रहे हैं तो अब क्या करते हैं, पहली चीज़ जो हमने सोची है, हमने ये देखा है कि यार करंट एलिमेंट में जो मैक्सिमम होगा ना, जो मैक्सिमम एलिमेंट होगा वो प्रीवियस का सम होगा, ठीक है। Maximum element will be sum of previous, ठीक है। तो मेरे को ये पता चल जाएगा कि ये, ये मैक्सिमम एलिमेंट प्रीवियस का सम है। तो मेरा सम अगर मैं ऐसा करूँ कि इस ये जो ये वाला 17 है इसके अलावा आप बाकी के एलिमेंट्स को देखो, 195 और 1, ठीक है, ये चेंज नहीं हुआ। हमें पता नहीं है कि ये 17 कौन से किस किस को रिप्लेस किया इसने। जैसे हम तो यहाँ पे तो देख सकते हैं ना कि इसने 1 को यहाँ पे रिप्लेस करा है 17 ने, पर हमें वैसे पता थोड़ी है, हमें, हम तो, हमें तो वो बस दिख रहा है, है ना। तो हम अभी ये डिसाइड नहीं कर रहे कि वो कौन सी पोजीशन पे चेंज हुआ है, क्या चेंज हुआ है। बस हम अभी बोल रहे हैं कि 17 के अलावा जो 195 है मेरा, ये 195 और जो ये 1 है, ये इस वाले 195 और 1 से सेम होगा, है ना। बस ये एक एलिमेंट है जो चेंज हुआ है, बस ये एक अकेला एलिमेंट है जो चेंज हुआ है, ठीक है। बाकी दोनों जो, अ, बाकी जो पूरा टोटल सम है, बाकी का मिला के जो ये व-, इनका सम है और जो इनका सम है ये सेम होना चाहिए, ये वाले एलिमेंट्स बस डिफर करेंगे, है ना। मैंने तो ये देखा है। तो मैं क्या बोल सकता हूँ कि जो मेरा लेफ्ट सम है, लेफ्ट सम मतलब इस वाले का अगर आप सम निकालो और उसमें से ये वाला मैक्सिमम एलिमेंट माइनस कर दो, ठीक है। तो मैंने यहाँ से सम निकाला, मैंने बोल दिया सम, ठीक है, ये इसमें मैक्स क्या आ रहा है मेरा, मैक्स आ रहा है 17 और जो सम आ रहा है वो कितना आ रहा है, 17, 18, 19, अ, 5, 9, 33, ठीक है। तो सम आ रहा है मेरा 33। अब मैं क्या बोल रहा हूँ कि इस सम में से अगर मैं मैक्सिमम माइनस कर दूँ ना तो मेरे को इसका सम मिल जाएगा, ठीक है। तो मैं क्या बोल रहा हूँ कि, अ, अगर मैं लेफ्ट सम बोलूँ, लेफ्ट सम उसको मैं बोल सकता हूँ सम माइनस मैक्सिमम, ठीक है। अगर मैं सम में से मैक्सिमम को माइनस कर दूँ तो मेरे को बाकी का बचा हुआ लेफ्ट सम मिल जाएगा, ठीक है। तो अब, अब अगर मेरे को लेफ्ट सम मिल गया, ठीक है, अब मेरे को इसका सम मिल गया और इसका मिला के सम मिल गया, तो मैं क्या बोलूँगा कि अगर उस लेफ्ट सम में मैं ये 1 को ऐड कर दूँ, है ना, उस लेफ्ट सम में ये 1 को ऐड अगर किया था तभी तो मेरा, तभी तो मेरा, मेरा करंट एलिमेंट बना था, है ना, तभी तो मेरे को ये 17 मिला था। अगर मैं किसी तरह से ऐसा करूँ कि मेरे को ये लेफ्ट सम मिल चुका है, मेरे को लेफ्ट सम ये वाला सम मिल चुका है, ये वाला इसमें भी सेम है और इसमें भी सेम है, है ना, बस इस एलिमेंट में डिफरेंस आया है। तो अगर मैं ये वाला एलिमेंट उसमें ऐड कर दूं तो मेरे को ये अपना मैक्स मिल जाएगा, है ना। तो मैंने क्या बोला कि टोटल सम जो आया है उसमें से, उसमें से अगर मैं, मतलब मान लो मेरा टोटल सम क्या है, टोटल सम मेरा 17 आया ना, अगर ये 17 मेरे इस टोटल का रिप्रेजेंट कर रहा है सम, है ना, ये 17 ये टोटल का सम ये 17 है, है ना। अगर मैं अपने लेफ्ट सम में से, ठीक है, लेफ्ट या फिर अपने इस टोटल में से ये लेफ्ट का सम माइनस कर दूंगा तो मेरे को ये वाला 1 मिल जाएगा, है ना, ये 1 मिल जाएगा।
तो मैं क्या कह रहा हूँ कि ये जो पोजीशन चेंज हुई है ना इसकी, इस वाले की, ठीक है, इस वाले की जो वैल्यू है अगर मेरे को वो चाहिए तो मैं क्या कर सकता हूँ, मैं ये बोल सकता हूँ कि जो चेंज की वैल्यू है, जो चेंज्ड वैल्यू है, मैं बोल सकता हूँ कि अगर मैं ये वाली वैल्यू है ना जो सेवनटीन है ना, सेवनटीन को इसको वैल्यू मान लेते हैं, अगर इस वैल्यू में से मैं लेफ्ट का सम माइनस कर दूँ ना तो मेरे को ये मिल जाएगा, ठीक है। मैं बोल रहा हूँ कि अगर सेवनटीन में से मैं लेफ्ट का सम माइनस कर दूंगा तो मेरे को मेरी चेंज वैल्यू मिल जाएगी, ठीक है। तो ये ये सोच रहे हैं हम। और दूसरी चीज़, मतलब ये तो हो गया, तो अब बाकी के ना कंडीशंस देख लेते हैं कि क्या क्या हो सकता है। क्या कभी ऐसा हो सकता है कि मेरा लेफ्ट सम जो है वो ज़ीरो से या उस ज़ीरो से बराबर या उसके छोटा हो जाए? मतलब क्या ऐसा हो सकता है कि देखो ये सेवनटीन आया मेरे पास, सेवनटीन आया मेरे का, मेरा इसका सम, ठीक है। तो इसका क्या मतलब आ रहा है कि अगर लेफ्ट सम मेरा ज़ीरो से भी छोटा हो गया ना, नेगेटिव हो गया, ज़ीरो के बराबर हो गया, तो वो ये बोल रहा है कि इससे मिला के ना ये जो ये मैक्स एलिमेंट आया है, अगर वो उसके अलावा के बाकी एलिमेंट्स है ना वो नेगेटिव, ठीक है। उसका ये मतलब आ रहा है कि जो जो लेफ्ट सम है, है ना, जो जो लेफ्ट सम है अगर मैं उसमें से मैक्सिमम को माइनस कर दूं तो मेरे को जो वैल्यू मिलेगी वो नेगेटिव होगी, है ना, क्योंकि जो मेरा ये वाला सम है यही तो लेफ्ट सम है, इसमें से अगर मैं अपनी ये मैक्सिमम की वैल्यू ही माइनस कर दूँ तो मेरे को तो तो मेरे को तो आ, क्या कहते हैं, मेरे को तो नेगेटिव वैल्यूज मिलेंगी ना, क्योंकि इस टोटल का सम ही ये मैक्स है, है ना। तो इसलिए अगर लेफ्ट का सम ज़ीरो से छोटा हो जाए तो मैं यहाँ पे रिटर्न फॉल्स कर दूंगा, ठीक है। इस पॉइंट पे मेरे को पता चल जाएगा कि हाँ यार लेफ्ट का सम तो ज़ीरो से छोटा हो ही नहीं सकता, इसलिए वहाँ से फॉल्स रिटर्न कर दो, ठीक है। और दूसरी चीज़, अगर मेरा लेफ्ट का सम मैक्स के बराबर या उससे बड़ा हो जाए तो इसका क्या मतलब होगा? इसका मतलब होगा इस पे इस पे भी मैं फॉल्स रिटर्न कर दूंगा, ठीक है। इसमें क्या बोल रहा हूं मैं कि अगर मेरा ये वाला सम देखो आप, टोटल सम, ठीक है, ये आ रहा है मेरा सेवनटीन, है ना। तो मैं बोल रहा हूँ कि ये जो सेवनटीन सम आ रहा है ना, अगर ये सेवनटीन में से आप ये वाला सम देख लो जो आएगा मेरा सिक्सटीन, ठीक है, लेफ्ट सम मेरा सिक्सटीन है, तो जो सिक्सटीन सम है ना, जो सिक्सटीन सम है, क्या वो कभी ऐसा हो सकता है कि वो मेरे मैक्सिमम से बड़ा हो? क्या वो इस मैक्सिमम से बड़ा हो? क्योंकि मैक्सिमम मेरा टोटल सम है, ठीक है, ये टोटल सम है मेरा, और ऐसा तो कभी हो ही नहीं सकता ना कि ये ये वाला नंबर आ, आ, क्या कहते हैं, ये ये जो पॉइंट्स है, ये तीनों जो, ये जो आ, सम है सिक्सटीन, ये मेरा मैक्सिमम सेवनटीन से बड़ा हो। अगर ये सेवनटीन से बड़ा है तो इसका क्या मतलब होगा कि यहाँ पे जो नंबर होगा वो नेगेटिव है, है ना, और वो हो नहीं सकता। तो इस केस में भी हम रिटर्न फॉल्स कर देंगे, ठीक है। तो ये तो हो गई हमारी अप्रोच। अब हमें क्या करना है, इस हर, हर बस ये निकालना है, अब मैक्सिमम एलिमेंट निकालना रह गया है कि हमें एक ऑप्टिमाइज्ड वे चाहिए कि इस पूरे उसमें से, पूरे एरे में से हम एक मैक्सिमम एलिमेंट निकाल पाएँ। तो उसको निकालने के लिए हम क्या करेंगे, हम एक मैक्स प्रायोरिटी क्यू यूज़ कर लेंगे, ठीक है। और वो क्या करेगी, मैक्स प्रायोरिटी क्यू इसमें से हमें हर बार लॉग एन टाइम में मैक्सिमम एलिमेंट दे देगी, ठीक है। तो अब इसको कोड कर लेते हैं, ठीक। तो सबसे पहली चीज़ क्या करनी है हमें, सबसे पहले सम ले लेते हैं जो लॉन्ग टाइप का ले लेंगे, ठीक है। अब प्रायोरिटी क्यू बनानी है, प्रायोरिटी क्यू लॉन्ग, ठीक है, P queue new priority queue, ठीक है। अब कलेक्शंस डॉट, ठीक है, कलेक्शंस डॉट रिवर्स ऑर्डर। अब फॉर, क्योंकि हमें मैक्स प्रायोरिटी क्यू बनानी है और java में डिफ़ॉल्ट मिन होती है, है ना, तो टारगेट, अब क्या कर रहे हैं, प्रायोरिटी क्यू में ऐड कर देंगे सारे एलिमेंट्स को और लॉन्ग में कन्वर्ट करके, ठीक है, और यहीं से सम भी निकाल लेते हैं, ठीक है। तो यहाँ से मेरे को सम मिल गया। अब मैं क्या करूँगा, उसके टॉप पे जो है, मतलब उसकी वैल्यू जब तक वन नहीं हो जाती, जब तक कि सारी वैल्यूज़ वन के बराबर नहीं है, अगर लॉन्ग जो मैंने टॉप निकाला वो हो गया पी क्यू डॉट पोल, ठीक है। अब मैंने सम में से इसको सब्ट्रैक्ट कर दिया, ठीक है, तो sum minus equals to top, ये मेरा लेफ्ट सम के ही बराबर है, पर यहाँ पे सम ही ले लेते हैं इसको, ठीक है। अब सम मेरा हो गया टॉप में, जो मैक्सिमम वैल्यू है उसमें से सब्ट्रैक्ट कर दिया सम में से, अब मेरे को लेफ्ट सम मिल गया। अब मैं चेक कर रहा हूँ कि यार ये जो लेफ्ट सम है क्या ये ज़ीरो से छोटा है या मेरे टॉप से बड़ा है, ठीक है। अगर ये मेरे टॉप से बड़ा है या उससे छोटा है तो आ, मेरा मेरे टॉप से बड़ा है या सम से छोटा है तो मैं रिटर्न फॉल्स कर दूंगा, ठीक है। अब अब क्या करना है, मेरे को टॉप को सम में से माइनस कर देना है और सम को टॉप के बराबर ऐड कर देना है, ठीक है। और पी क्यू डॉट ऐड, अगर टॉप की वैल्यू ज़ीरो से बड़ी है तभी मैं अपनी प्रायोरिटी क्यू में उसको ऐड कर दूंगा, नहीं तो सम को ऐड कर दूंगा, ठीक है। यहाँ से और लूप रिटर्न कर देंगे, अगर ये लूप, अगर ये वाला अंदर का काम हो गया तो ये चल जाएगा, ठीक है। पर इसमें ना एक कंडीशन, एक केस और रह गई कि यार सम टॉप को हमने टॉप माइनस सम, ये ये काम क्या करा है, ठीक है। चलो देखते हैं। मान लो मेरे पास एक एक केस है one comma one comma one, ठीक है, और मैं क्या कर रहा हूँ, या फिर वन कॉमा, हाँ ठीक है, one comma one comma one, तीनों का सम किया, थ्री मिला, ठीक है, और मैंने ना इस वन से रिप्लेस कर दिया इसे, ठीक है, इस बीच वाले वन से, तो मेरे को क्या मिला वन थ्री वन, ठीक है। फिर से सम निकाला, अब one three four five, five आया तो वन फाइव वन, ठीक है। फिर से आ, फिर से रिप्लेस करा, सिर्फ इसी वाले इसी वाले पोजीशन पे रिप्लेस किया, ठीक है। फिर आया वन फाइव वन, निकला सेवन, तो वन सेवन वन, ठीक है। फिर से रिप्लेस किया one seven one seven eight nine, तो वन नाइन वन, ठीक है। वापस से किया इलेवन वन इलेवन वन। तो ऐसे ऐसे करते करते ना ये जो काम कर रहे हैं हम, ये वाला जो काम कर रहे हैं, जो ये काम करते जा रहे हैं इसमें हर बार सिर्फ दो का डिफरेंस पड़ रहा है, है ना। तो हमें इसके लिए एक एक करके वापस क्यों जाना है ना, इस इस कंडीशन के लिए एक एक करके वापस क्यों जाना, हम सीधा यहाँ पे डायरेक्शन पे इस वाली पे जंप मार सकते हैं। और कैसे मार सकते हैं, मॉड्यूलो करके, है ना, कि हम ये कर दें कि top equals to top modulo sum हो जाए, है ना, तब हम सीधा यहाँ पे पहुँच जाएंगे। तो अब वही कर देते हैं, बस यहाँ पे टॉप मॉड्यूलो सम कर दो और ये सही है, ठीक है। अब इसे रन कर रन करके देख लेते हैं, सही चल रहा है। अब सबमिट भी कर लेते हैं। तो तीनों टेस्ट केस पास हो रहे हैं। तो मैं आशा करता हूँ आपको ये सवाल समझ में आया होगा। अगर कोई दिक्कत आती है तो आप वापस जाके वो पार्ट वापस से देख सकते हैं। बड़ा इंटरेस्टिंग क्वेश्चन है ये। Don't forget to like, share and subscribe. Thank you for watching.